छत्तीसगढ़ में कौन बनेगा मुख्यमंत्री, इस सवाल का जवाब आज शाम पांच बजे मिलेगा। रायपुर में मुख्यमंत्री के नाम का ऐलान किया जाएगा। आज दिल्ली में राहुल गांधी के घर पर मुख्यमंत्री के चारों दावेदारों की बैठक हुई है और बड़ी खबर यह है कि ताम्रध्वज साहू छत्तीसगढ़ के नए सीएम हो सकते हैं। शाम पांच बजे छत्तीसगढ़ के सीएम के नाम का ऐलान होना है और सबसे बड़ी खबर यह कि ताम्रध्वज साहू हो सकते हैं छत्तीसगढ़ के अगले मुख्यमंत्री। ताम्रध्वज साहू जो कि फ्रंट रनर्स में से एक माने जा रहे थे, बड़ी खबर यह कि वही हो सकते हैं छत्तीसगढ़ के अगले मुख्यमंत्री। सीधा रुख करते हैं ABP News संवाददाता जैनेन्द्र का। जैनेन्द्र, तो ताम्रध्वज साहू ने तीन और उम्मीदवारों को पछाड़ दिया है।
बिल्कुल, तीनों कद्दावर उम्मीदवारों को पछाड़ते हुए ताम्रध्वज साहू छुपे रुस्तम निकले और ताम्रध्वज साहू हो सकते हैं छत्तीसगढ़ के अगले मुख्यमंत्री। मैं आपको बता दूं हमारा कि ताम्रध्वज साहू शुरू से राहुल गांधी की पहली पसंद थे। फिलहाल वो दुर्ग संसदीय क्षेत्र से सांसद हैं और साथ ही साथ इस बार वो विधायक भी चुने गए हैं। इससे पहले वो छत्तीसगढ़ मंत्रिमंडल में मंत्री रह चुके हैं और कांग्रेस की जो ओबीसी डिपार्टमेंट है, ओबीसी विभाग है कांग्रेस का, उसके चेयरमैन है। राहुल गांधी के खासे करीब माने जाते हैं और राहुल गांधी का भरोसा आ, उन्हें प्राप्त है। राहुल गांधी को उन पर काफी विश्वास है। शुरू से ये नाम अंदर खाने चल रहा था कि ताम्रध्वज साहू जो है वो छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री हो सकते हैं। हालांकि भूपेश बघेल का दावा भी मजबूत था, टीएस सिंहदेव का दावा मजबूत था, चरणदास महंत की एंट्री आखिरी वक्त में हुई थी। चार लोग रेस में चल रहे थे जिसमें कि ताम्रध्वज साहू जो है वो छुपे रुस्तम निकले और हमारे जो सूत्रों ने बताया है कि राहुल गांधी की यहाँ जो बैठक हुई उसमें ताम्रध्वज साहू पर मुहर लगी है और अगले मुख्यमंत्री छत्तीसगढ़ के ताम्रध्वज साहू हो सकते हैं। फिलहाल मैं आपको जानकारी दे दूं कि सभी जो नेता हैं छत्तीसगढ़ के वो मल्लिकार्जुन खड़गे के घर पर मौजूद हैं।
जी।
यहां से आ, सभी लोग एयरपोर्ट के लिए रवाना होंगे और वहां से आ, रायपुर के लिए जहां पर पांच बजे ऐलान होगा इस बात का औपचारिक तौर पर। जी अमदरा।
जी जैनेन्द्र, जी जैनेन्द्र, छत्तीसगढ़ के अगले सीएम का नाम तय हो गया है, लेकिन ऐलान शाम पांच बजे किया जाएगा। ताम्रध्वज साहू हो सकते हैं छत्तीसगढ़ के अगले मुख्यमंत्री। जान लीजिए उनको, 69 साल उनकी उम्र है और कांग्रेस में ओबीसी सेल के प्रमुख हैं ताम्रध्वज साहू। 2014 में सिर्फ ताम्रध्वज साहू छत्तीसगढ़ से सांसद चुने गए थे। दुर्ग से वो सांसद हैं, दुर्ग जिले से आते हैं और इस बार ग्रामीण सीट से वो विधायक हैं। छत्तीसगढ़ सरकार में मंत्री भी रह चुके हैं, काफी तजुर्बा है उनको, छत्तीसगढ़ में सरकार में मंत्री भी रह चुके हैं, राहुल के करीबी माने जाते हैं, ओबीसी हैं ताम्रध्वज साहू। और अब खबर यह है कि राहुल ने ताम्रध्वज साहू पर ही भरोसा जताया है और छत्तीसगढ़ सरकार में मंत्री रह चुके ताम्रध्वज साहू हो सकते हैं छत्तीसगढ़ के अगले मुख्यमंत्री। नाम तय हो गया है, ऐलान शाम पांच बजे होगा। हालांकि चार मेन कंटेंडर्स थे और इन सबको पछाड़ते हुए ताम्रध्वज साहू के नाम पर लगता है राहुल गांधी ने मुहर लगा दी है। ऐलान आज शाम पांच बजे होगा।
ये है ABP News, आपको रखे आगे।